सचिन पालेट बाढ़ मेर दौरे के लिए जयपूर से रवाना हेलिकॉप्टर के जर्ये सचिन पहुंचेंगे बाढ़ मेर बाढ़ मेर में करेंगे होस्टल का लुकारपन और प्रतीमा का अनावरण मंतरी है मरम चौदरी के स्वर्गय बेटे विरेंद्र के नाम से बना है हॉस्टल इसके साथ इस सचिन पालेट करेंगे सभा को सम्भोदित, सचिन के इस यात्रा और सभा के साथ सम्भोदन पठी की है सब की निगाहे ऐसा माना जा रहा कि सभा से सचिन देंगे जवाब गहलोट, डूडी और रंधावक को दिखाएंगे अपनी ताकत क्योंकि सचिन पर लगा है पूरविरादस्थान की जनाधार वाले नैता का टैग आज सचिन उस टैग को तोड़नी की करेंगे पूरी कोशिश इस दोरान हो सकता है कि सचिन समर तक जादतर नैतान नहीं रहे मौजूद ऐसा भी रंणीती के आधार पर होगा जैसा अंचन के वक्त हुआ था सचिन पालेट बाडवेर दौरे के लिए ज़रपूर से रवाना हेलिकॉप्टर के जर्ये सचिन पहुँच रहेंगे बाडवेर बाडवेर में करेंगे हॉस्टल का लुकार पन और प्रतीमा का अनावरण मंत्री हे मराम चौधरी के स्वर्गय बेटे विरेंद्र के नाम से बना है हॉस्टल इसके साथ इस सचिन पहलट करेंगे सभा को संभोदित। सचिन की स्यात्र और सभा के साथ संभोदन पठी की है है सबकी निगाहे. ऐसा माना जा रहा एक सभा से सचिन देंगे जवाब, गहलोट, डूडी और रनधावा को दिखाएंगे अपनी ताकत क्योंकि सचिन पर लगा है पूर विरादस्तान की जनाधार वाले नैता का टैग। आज सचिन उस टैग को तोड़नी की करेंगे पूरी कोशिश। इस दौरान हो सकता है कि सचिन समर्थ तक जादतर नैता नहीं रहे मौजुद। ऐसा भी रणनीती के आधार पर होगा जैसा अंचन के वक्त हुआ था। क्योंकि सचिन पर लगा है पूर्विरादस्तान की जनाधार वाले नैता का टैग। आज सचिन उस टैग को तोड़नी की करेंगे पूरी कोशिश। इस दौरान हो सकता है कि सचिन समर्थ तक जादतर नैता नहीं रहे मौजुद। ऐसा भी रणनीती के आधार पर होगा जै क्योंकि सचिन पर लगा है पूर्विरादस्तान की जनाधार वाले नैता का टैग। आज सचिन उस टैग को तोड़नी की करेंगे पूरी कोशिश। इस दौरान हो सकता है कि सचिन समर्थ तक जादतर नैता नहीं रहे मौजुद। ऐसा भी रणनीती के आधार पर होगा जैसा अंचन के वक्त हुआ था।